गुड माने के स्टूडेंट्स तो आए देखते हैं क्लास 11 का रंगा मेरीज मतब इसका अर्थ होता है रंगा की साधी तो इसके जो लेखाक हैं वो हैं मस्ति विंगटे सा अयर हाणा तो इस जो लेशन में क्या बताया गया है कि रंगा लेखा पाल का पूत्र गाउं के लोग जाती का था जो अपने आगे की पढ़ाई करने के लिए सहर गया था जब वहां बैंगलोर सहर से वापस आया तो गाउं के लोग उसके इर्द गिर्द जमा हो गए यहां देखने के लिए कि उसमें कोई बदला हुआ था या नहीं साधी के बारे में अब उसके ख्यालात का आप भी ना थे या फिर भी लोग तो आए देखते हैं लेसान है ना वेन यू सी दिस लिटिल सेम और यू में आस का रंगा मैं दी जा तो यहां पर क्या बूला जा रहा है कि जब आप यहां सीर्षक देखेंगे आप में से कुछ एक पूछ सकते हैं रंगा की साधी करके है आप वायनाट रंगानाथ विवाह और रंगानाथ विज्या वेल यस आइनो आइकूड हेव यूजड अधार माउथ फिलिंग वन लाइक जगनाथ विज्या और गिर्जा कल्याना हां मैं जगनाथ विज्या गिर्जा कल्यान जैसे कोई अन्या सब्दों का परयोत कर सकता था लेकिन यह जगनाथ विज्या और गिर्जा की साधिके बात नहीं है यहां तो हमारे अपने रंगा के साधी से जुड़ी बात है हाना तो यहां पर क्या बोला जा रहे हैं कि होसा हली हमारा गाउं है आपने अवाज से हैं इसको सुना होगा No, what a pity but it is not your fault There is no mention of it in any geography book Those sahips in England writing in English Probably do not know that such a place exist and a soul make no mention of it तो यहां पर क्या बोला जा रहा है कि हमारा का होसा हली है आपने इसका नाम सुनाहीं होगा? नहीं, बड़े दुख की बात है लेकिन इसमें आपका दोस्त नहीं है किसी भी भूगोल की किताब में इसका जीक्र नहीं है हाना? इंग्लैंड में रहने वाले सहाबों को वे अंग्रेजी में लिखते हैं सायाद मालोग ही नहीं कि ऐसा कोई स्थान भी है और इसलिए इसका जीक्र नहीं करते हमारे अपने लोग ही इसे भूल जाते हैं जानते ही हैं कि वे किस प्रकार के लोग हैं वे भेंडों की तरह एवाम जूंड ही है यदि भेंड यदि गड़े में गिड़ जाती है तो सेस भी आखे बंद किये हुए उनके पिछे कुछ जाती है जब इंगलैंड में रहने वाले सहाब और आप हमारे अपने भुगोल लेकों को ने इस गाउं का जीकर ही नहीं किया तो आप बेचारे नक्षा बनाने वाले से इस नक्षे पर दिखाने के उम्मित कैसे कर सकते हैं और इसलिए किसी भी नक्षे पर हमारे गाउं की छाया भी नहीं देखने को मिलेगी तो यहां पर क्या बोर रहा है कि नक्षा में क्या है गाउं का नाम नहीं है कर दो अबर प्यक्रिक भर्ग प्रिक प्रग गिवाट इब आफ । आट इस घ्टार देग मेड लायक फालन इच वाह्ट इव अ॥ Bाख उट पेत से बाट प्रेशब कर दो तो यहां पर क्या बोला जा रहा है कि छमा चाहता हूं मैं बाद के सुर्वात कहां से किया था और दूसरी दिसा में चला गए यदि मैसूर राज ये भारत वर्ससे वहीं संबन्ध है जो एक तिहार का कारिगा दाबू कहे तो वहीं होसाहली का भी वहीं संबन्ध मैसूर राज्य से हैं जो वहाँ पूरी तरह साच है इस पर तुम्हारे द्वारे प्रस्ण उठाने पर मैं अपत्ति नहीं करूंगा लेक वे कई इस्थानों पर घुम चुका है नहीं इंग्लेंड नहीं यदि कोई उनसे पुछे कि वे वहाँ पर घुमा है तो उनका कहना है नहीं अन्यधा यहाँ बात मैंने आप पर छोड़ दिया है पिस्सू पिरित कुट्टे की तरह इधर से उधर गुमना मेरा काम नहीं है फिर भी मैंने अपनी जिन्दगी में बहुंसी जगा देखी है सचाई यहाँ है कि उसने बहुंसी जगा देखी है हना अजगा बदेखी है सूर्या सवर्यग घर्च वहाँ है नहीं प्रत सवर्च बात बात्व शरीद करीगा दब दब है इस तू अव है फस्टेर मिल वा यह जगा छावली इस दो मैंस्टार इस लिए्टब्ब्स, टीद करीगा दब दब देखी है करीगा दब दब्स थावल absolutely true, believe me, I will not object to your questioning, it is it, but I will stick to my opinion, I am not the only one who speaks glowingly of Khosahalli, we have a doctor in our place, his name is Gundabhatta, he agree with me, he has been to quite a few places, no one, no not England, if anyone ask him whether he has been there, he says no, Ananya, I have left that, you know, running around like a flea-pistled dog, it is not for me, I have seen a few places in my time, talk as a matter of fact, he has seen many. तो यहाँ पर क्या बूल गया है, कि मतलब एक प्रकार से जो होसाल लिगा हो है ना, उसका भी पैड़शे दे दिया जा रहा है, और उसमें रंगनाम का एक लड़का है, हाना, तो इस्टुडेंट आगे का जो है लेसान, हाना, उसको मैं कल पढ़ाऊंगा, थाइंक्यूरिमा यहाँ प्रचबित